hello friends, आज के इस video में हम लेजिस्लेटिव प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का चैप्टर थर्ड पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, इस video में मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चैप्टर को कवर किया है, तो प्लीज़ video में एंड तक बने रहें और प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट करके ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, आज का हमारा चैप्टर है संसदीय समितियां, पार्लियामेंट्री कमिटीज़। तो सबसे पहले बात करते हैं संसदीय समितियों के महत्व की। आखिर इन पार्लियामेंट्री कमिटीज़ का क्या इंपॉर्टेंस है? दोस्तों, संसद एक बहुत ही बड़ी संस्था है जो कि अपने समक्ष लाए गए सभी विषयों को प्रभावशाली ढंग से सॉल्व नहीं कर सकती है। संसद के जो कार्य हैं वो बहुत ही डाइवर्स हैं, बहुत ही विविधतापूर्ण हैं, बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं, बहुत ही जटिल हैं। इस कारण से संसद को कई तरह की विशेषज्ञता की आवश्यकता पड़ती है, कई एक्सपर्ट्स की आवश्यकता पड़ती है और बहुत ही गहराई से किसी मुद्दे को मतलब समझने की आवश्यकता पड़ती है। तो ये सारे कार्य संसद अपने आप नहीं कर पाती है, जिस कारण से संसदीय समितियों की आवश्यकता संसद को पड़ती है। तो इस प्रकार संसदीय समितियों का सबसे पहला कार्य यही है कि संसदीय समितियां किसी विषय पर, किसी मुद्दे पर विस्तृत जांच करती हैं। इसके अलावा संसदीय समितियां कई मंत्रालयों एवं विभागों की रिपोर्टों पर विचार करती हैं। इसके साथ ही जब संसद का सत्र नहीं चल रहा होता उस दौरान भी ये समितियां कार्य करती रहती हैं। तो इस तरह ये संसदीय समितियां लघु संसद के रूप में कार्य करती हैं। संसदीय समितियों का क्या महत्व होता है, ये बात हमें video में एंड तक काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, भारतीय संविधान में समितियों के गठन, उसके कार्यकाल और उसके क्या कार्य होंगे, इससे संबंधित कोई भी प्रावधान या प्रोविज़न नहीं किया गया है। संसदीय नियम बनाती है जिसके अनुसार संसदीय समितियों का गठन होता है, कार्यकाल डिसाइड किया जाता है और उसके कार्य डिसाइड किए जाते हैं। तो आइए संसदीय समिति से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, एक संसदीय समिति को सदन द्वारा नियुक्त किया जाता है या फिर जो सदन का अध्यक्ष होता है या सभापति होता है उसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। और संसदीय समितियां जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है या राज्यसभा का सभापति होता है उसके निर्देश के अनुसार ही कार्य करती हैं। इसके अलावा संसदीय समितियां अपनी रिपोर्ट सदन को या लोकसभा के अध्यक्ष या सभापति को सौंपती हैं। इसके साथ ही समिति का अपना एक सचिवालय होता है जिसकी व्यवस्था लोकसभा या राज्यसभा का सचिवालय करता है। अब अगर हम बात करें संसदीय समितियों के प्रकारों की, तो संसदीय समितियां दो प्रकार की होती हैं, स्थायी समितियां और तदर्थ समितियां। स्थायी समितियां जैसा कि नाम से ही बिल्कुल साफ है कि स्थायी प्रकृति की होती हैं, जो निरंतरता के आधार पर कार्य करती हैं, मतलब रेगुलर बेसिस पर ये स्थायी समितियां कार्य कर, करती हैं और इनका जो गठन होता है वो प्रत्येक वर्ष किया जाता है, मतलब हर साल ये समितियां हो बनाई जाती हैं।
दूसरी तरफ अगर हम तदर्थ समिति की बात करें तो ये अस्थायी प्रकृति की होती हैं। ये किसी स्पेशल उद्देश्य के लिए, किसी स्पेशल पर्पस के लिए स्थापित की जाती हैं और जब वो पर्पस पूरा हो जाता है, जब वो जांच पूरी हो जाती है, तो इन समितियों का कार्यकाल भी समाप्त हो जाता है और इनका कोई अस्तित्व नहीं रहता। जैसे कि बोफोर्स मामले पर संयुक्त समिति की स्थापना की गई थी। इसके अलावा शेयर बाजार में जो घोटाला हुआ था उसके लिए एक समिति गठित की गई थी। तो ये तदर्थ समिति थी, मतलब जांच हुई और जांच के बाद इन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की सदन में और इनका काम खत्म। जबकि स्थायी समितियों को प्रत्येक वर्ष गठित किया जाता है। आइए फ्रेंड्स, अब हम कुछ स्थायी समितियों को देख लेते हैं। लोक लेखा समिति। इस समिति का गठन भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत पहली बार 1921 में हुआ था। तब से लेकर वर्तमान समय तक ये आज भी अस्तित्व में है। आज़ादी के बाद भी ये अस्तित्व में है। आज के समय में इसमें 22 सदस्य हैं, 15 लोकसभा के और 7 सदस्य राज्यसभा के। इसके अलावा प्रतिवर्ष इसका गठन किया जाता है और इसके सदस्यों का चुनाव समानुपातिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत के आधार पर होता है, एकल हस्तांतरणीय मत के माध्यम से होता है, मतलब सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए इसका चुनाव होता है। इस समिति में किसी भी मंत्री का चुनाव नहीं हो सकता। इसके अलावा 1967 से एक परंपरा चली आ रही है कि जो विपक्षी दल का नेता होता है उसको इस समिति का अध्यक्ष चुना जाता है। अगर हम इस समिति के कार्यों की बात करें तो ये समिति भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी के द्वारा राष्ट्रपति को जो रिपोर्ट पेश की जाती है, सौंपी जाती है, उनकी जांच करती है। मतलब सीएजी राष्ट्रपति को कई सारी रिपोर्ट्स देता है और ये जो समिति होती है उन रिपोर्ट की जांच करती है कि सरकारी योजनाओं में जो इन्वेस्टमेंट किया गया है, देश का जो पैसा लगाया गया है, कहीं उसमें कोई करप्शन तो नहीं किया गया। इसके अलावा क्या कानूनी रूप से सारी चीज़ें सही हैं या नहीं। इसके साथ ही ये, ये, ये जो समिति है वो ये भी देखती है कि कहीं निरर्थक खर्च तो नहीं किया गया, कहीं ज़्यादा ही खर्च किसी चीज़ में तो नहीं किया गया। मतलब कम खर्च पर भी कोई काम हो सकता था बट सरकार ने जानबूझकर ध्यान ना देते हुए उसमें एक्स्ट्रा खर्च कर दिया, तो ये भी देखने का प्रयास करती है। दूसरी स्थायी समिति है प्राकलन समिति। इस समिति का गठन पहली बार जॉन मथाई की सिफारिश के आधार पर 1950 में किया गया था। वर्तमान समय में इस समिति में टोटल 30 सदस्य हैं और ये तीसों के तीसों सदस्य लोकसभा के ही होते हैं। इसमें कोई भी राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। इसके अलावा ये समिति भी प्रत्येक वर्ष चुनी जाती है क्योंकि ये स्थायी समिति है। इसके अलावा इसमें भी जो चुनाव का जो प्रोसीजर है वो लोक लेखा समिति की ही तरह होता है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए ही इन सभी सदस्यों को चुना जाता है।
अगर हम इस समिति के कार्यों की बात करें तो ये समिति प्रशासन में कार्यकुशलता और किफ़ायत लाने के लिए वैकल्पिक नीतियों के बारे में सुझाव देती है। मतलब किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन में इफ़िशियंसी लाई जा सकती है, कार्यकुशलता लाई जा सकती है, इससे संबंधित नीतियों पर सुझाव देती है। इसके अलावा कम से कम खर्च में प्रशासन को, एडमिनिस्ट्रेशन को किस तरह से बेटर बनाया जा सकता है, इससे संबंधित ये समिति सुझाव देती है। अगली स्थायी समिति है सार्वजनिक उद्यम समिति। इसकी स्थापना 1964 में कृष्ण मेनन समिति की सिफारिश पर की गई थी। वर्तमान समय में इसमें 22 सदस्य हैं, जिसमें से 15 लोकसभा से चुने जाते हैं और 7 सदस्य राज्यसभा से चुने जाते हैं। इनका चुनाव भी पहले अब जो दो समितियों में सदस्यों का चुनाव होता है उसी आधार पर होता है, मतलब सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए इन सदस्यों का चुनाव भी होता है। फ्रेंड्स, जो सीएजी होता है, मतलब नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है, वो राष्ट्रपति को कई सारी रिपोर्ट पेश करता है या सौंपता है। उनमें से एक रिपोर्ट होती है सार्वजनिक उद्यमों से संबंधित एक रिपोर्ट होती है। तो सार्वजनिक उद्यमों से जो संबंधित रिपोर्ट होती है उसकी जांच करना ही इस समिति का प्रमुख कार्य होता है। ये समिति जांच करती है कि जो पैसा, जो स, जो पब्लिक सेक्टर के जो उद्योग हैं, जो सरकारी नियंत्रण में जो उद्योग हैं, जो पैसा उनमें लगाया गया है, कहीं उनमें कोई भ्रष्टाचार तो नहीं हो रहा। इसके अलावा जो उनका मैनेजमेंट है क्या वो सही है, लीगल तरीके से वो मैनेजमेंट चल रहा है कि नहीं, ये सारी चीज़ें वो जांच करते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हमने जिन भी तीन समितियों की बात की, ये तीनों की तीनों ही स्थायी समितियां थी, बट इनको वित्तीय समितियां भी कहा जाता है, क्योंकि ये तीनों ही वित्त से संबंधित चीज़ों पर ज़्यादा गौर कर रही हैं, पैसे से संबंधित चीज़ों पर ज़्यादा गौर कर रही हैं, इसलिए ये तीनों वित्तीय समितियों में गिनी जाती हैं। अगली स्थायी समिति है विभागीय समितियां। फ्रेंड्स, विभागीय समितियां कोई एक समिति नहीं है, बल्कि अलग-अलग विभाग के लिए, अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए जो समितियां गठित की जाती हैं उनको विभागीय समितियां कहा जाता है। लोकसभा की नियम समिति की सिफारिश पर संसद में उन्नीस सौ तिरानवे में सत्रह विभाग संबंधी स्थायी समितियां गठित की गई थीं। 2004 में इनकी संख्या बढ़ाकर 24 हो गई। मतलब वर्तमान समय में 24 विभागीय समितियां हैं। इन विभागीय समितियों का मुख्य उद्देश्य ये है कि ये संसद के प्रति कार्यपालिका को अधिक उत्तरदायी बनाती हैं। स्पेशली जो वित्त से संबंधित मामले हैं, ये विभागीय समितियां उन पर ज़्यादा ध्यान देती हैं, जिस कारण से कार्यपालिका हमेशा ही संसद पर मतलब डिपेंड रहती है, संसद के प्रति उत्तरदायी रहती है। इन समितियों का जो कार्यकाल होता है वो एक वर्ष का होता है और प्रत्येक विभागीय समिति में 31 सदस्य होते हैं, जिसमें से 21 सदस्य लोकसभा से चुने जाते हैं और 10 सदस्य राज्यसभा से चुने जाते हैं।
अगर हम इन समितियों के कार्यों की बात करें तो ये समितियाँ संबंधित मंत्रालय या विभाग के अनुदान मांगों पर विचार करती हैं। मतलब कि किसी मंत्रालय ने संसद में ये प्रस्ताव रखा है कि मुझे इतना पैसा चाहिए अपने मंत्रालय के लिए, तो ये विचार करती हैं कि क्या वो जायज़ पैसा मांगा जा रहा है उस काम के लिए या नहीं। बस ये विचार करती हैं, उसके बाद अपनी रिपोर्ट वगैरह तैयार करती हैं। इसके अलावा कई अन्य समितियाँ भी होती हैं, जैसे कि याचिका समिति। याचिका समिति सांसदों के द्वारा जो याचिका दायर की जाती है किसी भी विधेयक पर या सार्वजनिक महत्व के मामले पर, उसकी जांच करती हैं। याचिका समिति लोकसभा के लिए अलग होती है और राज्यसभा के लिए अलग होती है। मतलब ये दो होती हैं, लोकसभा की अलग याचिका समिति और राज्यसभा की अलग याचिका समिति। इसके अलावा दूसरी समितियाँ भी होती हैं, जैसे कि विशेषाधिकार समिति। विशेषाधिकार समिति भी दो होती हैं, लोकसभा के लिए अलग और राज्यसभा के लिए अलग। ये समिति ये देखने का प्रयास करती है कि किसी सांसद के विशेषाधिकारों का हनन तो नहीं हुआ, या जिस सांसद ने किसी दूसरे सांसद के विशेषाधिकारों का प्रिविलेजेस का हनन किया है उसको किस प्रकार से पनिश किया जाना चाहिए। तो ये जांच करती हैं और फिर रिपोर्ट तैयार करती हैं। सरकारी आश्वासन समिति, ये समिति मंत्रियों के द्वारा या किसी सदस्य के द्वारा जो आश्वासन दिए जाते हैं उनकी जांच करती है। एग्जाम्पल के लिए कोई मंत्रालय का, किसी मंत्रालय का कोई मंत्री है तो वो ये आश्वासन देता है कि हम इस समय तक अपना ये कार्य कर लेंगे, तो ये समिति जांच करती है जो आश्वासन, जो विश्वास उसने सदन में दिलाया था लोगों को, सदस्यों को, क्या वो कार्य अभी तक पूरा हुआ है या नहीं हुआ है। तो सरकारी आश्वासन समिति ये देखने की कोशिश करती है और फिर रिपोर्ट तैयार करती है, उसको सदन में पेश करती है। फिर इसके अलावा एक महत्वपूर्ण स्थायी समिति है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण समिति। ये इस समिति में तीस सदस्य होते हैं, बीस लोकसभा से और दस राज्यसभा से। इस समिति के अगर हम कार्य की बात करें तो ये समिति अनुसूचित जाति राष्ट्रीय आयोग तथा अनुसूचित जनजाति राष्ट्रीय आयोग की रिपोर्ट पर विचार करती है। इसके अलावा जो भी कल्याण से संबंधित मामले किए गए हैं इन समितियों के द्वारा जो बताए गए हैं उनकी भी जांच करती है। महिला सशक्तिकरण समिति, इस समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया था। इसमें तीस सदस्य होते हैं, बीस सदस्य लोकसभा से और दस सदस्य राज्यसभा से। ये समिति ये देखने की कोशिश करती है कि केंद्र सरकार के द्वारा महिलाओं की स्थिति में सुधार करने के लिए कौन से कदम उठाए गए हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा जो रिपोर्ट पेश की जाती है उस पर भी ये समिति विचार करती है और जांच करती है। फ्रेंड्स, इसके अलावा कई अन्य समितियां भी होती हैं, जैसे कि कार्य सलाहकार समिति, नियम समिति, सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधी समिति। ये समितियां सदन के रोज़मर्रा के कार्यों को देखती हैं, कामकाज को देखती हैं। बट इतनी समितियों का डिस्कशन हमारे लिए इस सिलेबस के अकॉर्डिंग इनफ होगा।
फ्रेंड्स, इन समितियों में सांसद ही होते हैं और ये सांसद कई एक्सपर्ट की सलाह लेते हैं, कई सारे रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं और किसी विषय पर काफ़ी गहराई से उसका अध्ययन करते हैं और रिपोर्ट तैयार करते हैं। ये सांसद वगैरह अपनी रिपोर्ट संसद में पेश करते हैं और सदन डिसाइड करता है कि उन्हें किस तरह से कार्यवाही करनी है। तो इस तरह कहा जा सकता है कि इन संसदीय समितियों की जो भूमिका होती है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है कि ये रिपोर्ट तो तैयार कर देती हैं और सिफारिश भी कर देती हैं, बट उस सिफारिश पर कितना सरकार को काम करना है ये सरकार इसके लिए कोई बाउंडेशन नहीं है या सरकार इसके लिए बाध्यकारी नहीं होती। सरकार का मन होता है तो वो इन समितियों की अनुशंसाओं को, सिफारिशों को मानती है, अदरवाइज़ वो इनकी सिफारिशों को नहीं भी मानती। फ्रेंड्स, आपके एग्ज़ाम में इस चैप्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चन आ सकता है वो कुछ इस प्रकार आ सकता है कि संसदीय समितियों पर प्रकाश डालिए या उस पर एक निबंध लिखिए। इसमें आपको इन सभी बातों का थोड़ा-थोड़ा वर्णन करना पड़ेगा जो आज हम इस हमने इस video में डिस्कस की है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा कि किसी स्पेशल किसी एक समिति पर विचार कीजिए, कोई भी ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में फ़िलहाल इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.